करदानी थाना पुलिस ने हत्या के मामले में फरार चल रहे 2,000 रुपे के नामी बदमाश को गरफतार किया है आरूपी सिवरास गैंग को बाहर से मदद करता था DCP बंदितार आना ने बताया कि 10 नवंबर 2022 को नागल जैसा बौरा करदानी निवासी सतिंग सिंध ने थाने में मामला दर्च करवाया था जिसमें बताया गया कि 9 नवंबर को उसके भाई बीरेन सिंग का फौन आया था काफी खून वहरा था भाई के सिर्फ पर हाथ पर जगत चोटाई हुई थी इस पर उसने भाई को गारी में बिठाया भाई ने बताया कि बुलैरो में जीतिन, फिल्डानी, सागर सिर्फ और दीपेन, रविन खांडी, भगवान सिंग, अजय सिंग सिंग और नागर सिंग और अन्ने लड़के उनके साथ थे जिन्होंने मिलकर मेरे भाई पर जान से हमला किया था साथियों के साथ मरूदर अस्पतार में भरती गराय वाया जहां उपचार के दोरा और उसके भाई की मौत हो गई पुलिस ने बताया कि गरतार आरोपी अंकित सिंग राठोर और अंकित आगोधा गणेज बाटी का बैजी का चोरहा निवारू रोट करधनिका रहने वाला है पुलिस ने उसके उपर 2000 रुपे का इनाम रखा था पुलिस ने बताया कि इससे पहले गटना में शामिल, बलदीप सिंग, राठोर और सोनू, बिजय सिंग और सन्नी, दीपेन सिंग, सेखावत और सागर सिंग, नागर सिंग, राठोर, दुरगे सिंग, चन्रावाद, जीतरेन सिंग, हुल्डानी, अजय सिंग, सेखावत, सं सिवराज सिंग मुख गैंग का सरगना सिवराज सिंग और कालू को गरफतार किया गया है